आदाब मैं हूँ शकील हमद और आप देख रहें न्यूस मैक्स न्यूस मैक्स में आपका स्वागत है अभी लोग सबा अलेक्शन को ज्यादा वक्त नहीं बीता है और जिस तरह से मोधी 2 में सरकार बनाए गई 303 MPs PGP के अकेले आए और पारलिमेंट में दावा किया गया कि पूरे देश में BGP के फिवर में एक माहौल बन रहा है लेकिन कल जब 29 सामने आए तो हरियाना में जिस तरह से BGP अपने दमपर सरकार बनाने में नाकाम रही सपोर्ट लेना पढ़ लाए है इंडिपेंडनेंट MLS का और उसके अलावा महारास्ट में भी BGP का गिराफ गिरता हुआ नजर आया BGP खुशी मना रही है लेकिन कहीं न कहीं BGP के खैमे में एक मायूसी भी है कि सिर्फ तीन चार महीने में आखिर ऐसा क्या हो गया कि लोग अब BGP से खफा होते वे नजर आ रहे हैं अंदर हरियाना में ये कहा जा रहा है कांगरिस के जरीए कि हम पहले से थोड़ी मैनत की होती पहले से पार्टी ने जिम्मदारियां तैक ही होती तो शायद हालात ये ना होते बलके हम अकेले अपने दम पर सरकार बनाने में कामियाब हो जाते क्योंकि जिस तरह के नताइश सामने आ रहे थे जिस तरह के चीज़े सामने आ रही थी सर्वे सामने आ रहे थे और एक मीडिया का चेहरा बेनकाब इनके जरीए कर दिया गया है। इस प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा कि पूरे हिंदुस्तान में जो बाई एलेक्शन्स थे। तमामी रियास्तों में कितनी कितनी सीटों पर एलेक्शन थे। और मुख्य तोर पर जो बड़े-बड़े रियास्ते हैं उनको मैंने चुना है जहां पर बीजेपी और कॉंग्रेस या सेकुलर पार्ट्यू के आपस में टक कर है। सबसर पहले हम बात करेंगे बिहार की। बिहर में पास सीटों पर अलक्शन हुआ जिसमें दो पर एक पर मजलिस, मेख पर इन्डिपेंडेंट और एक पर जेडियो ने जीत हासिल की। चार पांस सीटों का मैंने जिक्र किया, आरजेटी को हराया है, जेडियू ने, दो सीटों पर, मजलिस को हराया है, मजलिस ने हराया है, बीजेपी को, और इंडिपेंडेंट को हराया है, जेडियू को, और एक जेडियू का कंड्रेट को हराया है, आरजेटी ने, यानि, यहा तराकी खारागी सारी सीटें BGP माचार अ समस्थै कि ये लात भी, एक हारे सकता है.. फार प्रबिय कहार जारा है कि ऊपना पैसा नहीं निकाल पा रहे है रोजगार को लेकर सवाल खड़ा किया जा रहा है । तो शायद यही वजा है लालो की पार्टी को बढ़त महाँ पर हासिल हुई है लेकिन इसके साथ ही मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूंगा कि दूसरे नमबर पर जो नातनगर से रही है राबिया खातून आरजिडी की वो उनको भी काफी वोट जो है उनका वोट काटा गय है कुछ मुस्लिम के इंडेट उनकी सीट पर खड़े हुए थे जिसकी वज़े से उनको नाकामी हासिल लगी है और राबिया खातून को हार का सामना यहां पर बिहार में करना पड़ा है अब गुजरात की बात करते हैं गुजरात में सबसे बड़ी बात यह है कि 6 सीटों प हार गया है यानि सबसे बड़ा जटका इसमें अलपेश ठाकुर को लगा है अलपेश ठाकुर जो कुछ दिन पहले ही कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी में गये और उसके बाद वहां से उन्हें हार का सामना करना पड़ा मत परदेश में एक सीट पर एलक्शन हुआ था असम्बली की जो कॉंग्रेस के हाथ में गयी है पंजाब में चार सीटों पर हुआ था तीन पर कॉंग्रेस ने जीत हासल की है और एक पर शिरुमनी अकाली तल नहीं है यहां पर भी बेजेपी का सफाया दोनों जगे देखने में आ रहा है उसके लगा हम केरला की बात करते हैं तो केरला में पांच सीटों पर अलक्षन था कल भी मैंने आपको बताया था कि दो मुस्लिम कंडेट यहां से जीत करके आए हैं दो CPI एक मुस्लिम लीग और दो इंडियन नेशनल कॉंग्रेस यानि पांच सीट हैं इस तरह से लोगों को मिली है अब बात करते हैं राज यह डियाम के को दोनों सीटों पर काम्यावी मिली है तेलंगाना में टियारेस को और उत्तर परदेश का हम जिकर करता हैं ऐसे मैं नहीं भोलेंगे उत्तर परदेश बहुत एहम है क्योंके 11 सीटों पर सबसे ज्यादा यहां पर जिमनी इंतखावात थे और 11 से साथ सीटों पर बीजेपी एक पर अपना दल जो बीजेपी का सहयोगी दल माना जाता है यानि आठ सीटों पर कहा जा सकता है कि बीजेपी और उसके सहयोई दल को काम्यावी हासिर मिली है लेकिन बीएसपी के लिए एक बहुत बुरी खबर है बीएसपी एक भी सीट यहां पर नहीं ला गंगो लेकिन यहाँ पर आखिरी दोर के जो काउंटिंग थी उसमें यह इल्जाम लगा जा रहा है रए रशीद मसूद के जरीए के इमरान मसूद के जरीए के यहाँ पर धांदली हुई है और बहुत कम मार्जिन से यह सीट हारी गई है 57 वोट से हा रहे हैं वीजिपी को 68237 कॉंग्रेस को 687 समाजवादी पार्टी को 57352 वोट मिले हैं यहाँ पर समाजवादी पार्टी वोट सा भिया वोट कट हुआ थावित हुई है उसके अलावा BSP को 32,227 वोट मिले हैं BSP को भी अच्छे खासे वोट मिले हैं यहाँ पर मुस्लिम थे इरिशाद अहमद और इंडिपेंडन्ट थे एक जिनको तक्रिवाँ दूसरे इरिशाद उनको 161 वोट मिले हैं यानि अगर BSP भी यहाँ पर BSP का जो वोटर था वो भी अगर अंदाजा लगाता पहले से इरिशाद कि कुछ वोट अगर डाइवर्ट हो जाते नौमान मसूद की तरफ, कॉंग्रेस की तरफ तो यहाँ से भी एक मुस्लिम कंड्रेट निकल सकता था तो सबसा बड़ी बात जो है वो BSP को यहाँ पर जटका लगा है बहुत बड़ा जटका लगा है क्योंकि BSP की एक भी सीट 11 मैं से नहीं आ पाई है दो सीटों पर BSP ने अच्छा फाइट की है समाजवादी पार्टी से लेकिन डायरेक्ट बीजेपी से BSP का मकाबला नहीं हो पाई है तो यह मायवती के लिए एक बहुत बड़ा सोचने का मकाम है इस मौके पर किस तरह से अपने पार्टी को रिवाइफ करें और अब फिर इस बाई अलेक्शन में भी बहुत जन समाजवादी बिलकुल खत्म होतीवी नजरा ली है शुक्रिया ये थी कुछ डिटेल अलेक्शन से मतालिख जो मैंने आप तक पहुचाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोलें इसके साथी बेल आइकन जरूर दबाएं धन्यवाद